प्रार्थन के लिए प्रार्थना सुरू करने से पहले मैं वचन की माध्यम से हर एक से बात बात चित करना चाहता हूं आयो वचन को देखते हैं एक कुरुंतियों अध्याय पंद्र है एक कुरुंतियों अध्याय पंद्र है वचन चंवन से आयो देखें जै ने मृत्तु को निगल लिया है मृत्तु तेरी जै कहा रही हे मृत्तु तेरा डंग कहा रहा मृत्तु का डंग पाप है और पाप का बल ब्यवस्था परन्तु परमिश्वर का धनिवाद हो जो हमारे प्रभु येश्व मसी के द्वारा हमें जैवन्त करता है इसलिए हे मेरे प्रिय भाईयों द्रण और अटल रहो और प्रभु के काम में शर्वदा बढ़ते जाओ क्योंकि यह जानते हो कि तुमारा परिश्वरम प्रभु में ब्यर्थ नहीं हालेलूया मेरी प्यारे भाईयरवनों यहां परमिश्वर का वचन कहता है कि जै ने मृत्तु को निगल लिया जै ने मृत्तु को निगल लिया यानि परमेश्वर ने मृत्तु के उपर जै प्राप्त करके मृत्तु को हरा दिया यानि मृत्तु को निगल लिया परमेश्वर ने अपने इकलोते पुत्र के द्वारा उसने क्या किया मृत्तु को मृत्तु को निगल लिया यानि मृत्तु को हरा दिया जैसा कि आज के 2000 साल पहले हमारा येश्वमसी संसार में आया और हमारे पापों को अपने देह पर लिया वो मारा गया कूटा गया और सुली पर लटका दिया गया मरा वो गाड़ा गया और तीसरे दिन वो मूर्दों में से फिर जिन्दा हो गया मृत्तु ने उसे निगलना चाहा लेकिन हमारा येश्वमसी संस मृत्तु को हराया और वो मृत्तु के सर पे अपने पैरों को रख कर वो गब्रशे बाहर निकल गया इसलिए बाइबल की बचन कहती है कि जै ने मृत्तु को निगल लिया इसलिए बचन कहती है कि हे मृत्तु तेरी जै कहां रही हे मृत्तु तेरी जै कहां रही क्योंकि तुने पुरे संसार के उपर जै पाया था हे मृत्तु तुने पुरे शंसार को अपने कबजे में किया था इसलिए हे मृत्तु अब तेरी जय कहा रही क्योंकि हमारा परमेश्वर आज के 2000 साल पहले उसने क्या किया हे मृत्तु तुझे हराया और हरा कर उसने क्या किया कि वह जय को हासिल कर लिया जय प्राप्त कर लिया इसलिए कहता हे दंग कहा रहा किकि तुँ अपने पाप रुपी डंग से तु क्या करते थे तुँ हर एक व्यक्ति को अपने वश्च में करते थे और उन्हें अपने में समीटना चाहती थी इसलिए हे मृत्तु वह परमेश्व राज के 2000 साल पहले उसने क्या किया तेरे डंग को समाप्त कर दिया तुझे हरा कर तेरे डंग को समाप्त कर दिया जो मनुश्यों के अंदर तुझे मृत्तु क्या करती थी अपना डंग मार कर उसे तकलीब दुख पीड़ा देती थी मनुश्य पाप करता था दुख में होता था तकलीब में होता था मृत्तु की तरफ जाता था विनास की तरफ लेकिन हमारा येश्व मसी आकर उसने क्या किय यह मृत्तु तुझे हराया और तेरे डंग को नश्ट कर दिया इसलिए बचन कहता है कि मृत्तु का डंग तो पाप है मृत्तु का डंग पाप है और पाप का बल तो बेवस्ता है पाप किष्चे पैदा होता है बेवस्ता के द्वारा नियम के द्वारा पाप बेवस्ता के द्वारा बैदा होता है इसलिए कहता है कि परंतु परमेश्वर का धन्यवाद है पाप बेवस्ता के द्वारा उत्पन हुआ जब बेवस्ता के द्वारा पाप उत्पन हुआ तो पाप के द्वारा मृत्व आई पाप के द्वारा मृत् क्योंकि जब संसार में मनशों के बीच में द्यवस्था आई तब पाप जन में ले लिया उसी लिए यहां परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु येश्व मसी के द्वारा हमें तो पाप से जयवंद कर दिया उस परमेश्वर का धन्यवाद हो कि उसने क्या किया कि हमें अपने इकलोते पुत्र येश्व के द्वारा उसने क्या किया हमें जयवंद कर दिया हमें पाप पे जयवंद कर दिया किकी मनुश्य पाप से घिरा हुआ था पाप के पाप रुपी डंग में वह तड़प रहा था लेकिन हमारा येश्व मसी आया और हमें क्या किया वो डंग से पाहर निकाला और हमें बिलकु सुरक्षित कर दिया और हमें मृत्व पर विजय दे दिया इसलिए कहता है कि हैप्रियों जब तुम मर्ट्च पर जयप राप्त कर लिये हैं तो तुम के कामों में सरवदा बढ़ते जाओ और यह कि बढ़ेंसाइड कि तुम्हारा प्रभू में यह जानते कि तुम्हारा प्रभू में बढ़ते जाओ कि तुम इस बात को जानते हो अगर प्रभू के लिए तुम परिष्ठम करोगे तुम्हारा परिष्ठम बिदन नहीं होगा वह फलबंत होगा हमेशा फल को उत्फन होगा इसलिए मेरे प्रमेश्वर के एक्षा के अनुशार आप अपना जीवन जीए बुराई को त्याकर भलाई के मार करशलिए हमेशा प्रभू में बढ़ते जाओ प्रभु के एसुस माचार प्रभु के आग्याओं में और प्रभु के कामों में आप बढ़ते जाओ ताकि स्वर्ग का परमेश्वर आपके उपर अपना उद्धार वरसा है अमेन अलेलुया ईसलिया आईए अब आपको बंद करिए पूरी विश्व अज़ गई धनिवात करता हो मेरे प्रभु परमेश्वर स्रिष्टी के मालिक धर्थी पे नiosa उप जाने वाले परमेश्वर तेरा धनिवातर मीमा करता है ये सुराजा तेरे नाम में स्वर्दिवच्छ बातों को नीचे बढ़ा तागी जितने लोग इस प्रार्तना को सोने प्रभू हर एक के जीवन में तेरा उद्धार तेरा कल्यान उतरने पाए यह प्रभू इनके सारे गुना सारे पाप्स शमा होने पाए और तेरे श्वर्ग की आसी से स्वर्ग का अनुग्रह इनकी उपर परमेशर इनके जीवन में जो दुख है तकलीप है बिमारी है कलेश पद्रों है इनको हर प्रकार की समस्या से मुप्त कर दे मेरे महान परमेशर हम प्रार्तना करते विता इनके जीवन में अलोगी क्यमतकार होने दे ताकि परमेशर तेरे अलोगी काम इनके जीवन में परम हम प्रार्थना करते हैं आज के 2000 साल पहले यह परमेश्य तु अपने आपको यह परमेश्य सुली पर चढ़ाया अपने आपको बलिदान कर दिया और यह पर यह प्रभू तेरे सरीर को गाड़ा गया और तू तीसरे दिन कबर को भाड़ कर बाहर निकला अऔर मृत्तु के उपर जैप्राप्टगिया उसी प्रकार है प्रभू अम प्रार्थना करते हैं आज छपारे ना सोड़ेस्स चुतकारं अनका जीवन तेरी अन्मोल आश्ष्यसों से बरने पाहर यह प्रबू ना करते हैं आज के 2000 साल पहले परमेश्य तुपुरे संसार का उद्धार किया तो मृत्वों में से जिंदा हुआ और अपने साथ हर उन लोगों के को जो तेरे नाम पे विश्वास करते हैं तुने उन्हें जिवित कर दिया आज अपना उद्धार इनके उपर वर्षा ताकि नाम के द्वारा जिवित बनने पाए है मेरे महान परमेश्य प्रार्ठना करते हैं जितने दुख जितनी तकलिप जितनी पिडाय इनके सरी में सम नस्त्जू जा Спरमेश्य पुर्भार्द क estratे नस्ती होने पाए है रोजली रोजगार के समश्चा करने नस्त्ऊ त۔ यह परमेश्य जितने पढ़ाई लिखाई करने वाले पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़े। प्रभु अपने पुनुरुत्तान की आसे से होने दे प्रभु जिस प्रकार तु आज के 2000 साल पहले परमेश्य अपने आपको बलडान किया कब्र में दभन हुआ और तीसरे दिन पुनुरुतान के समय तु फिर से जिंदा हुआ ठीकुश्य प्रकार यह लोग जो पाप में मर प्रभु आज इनका पुनुरुत्तान होने दे पाप से यह बाहर निकलने पाएं यह प्रभु जो पाप में मर गए थे यह पाप से बाहर हो जाएं ताकि दुबारा इंसे पाप नहोंने पाएं प्रभु तेरे इक्षा के अनुशारी बने तेरे इक्षा के अनुशारी यह बड़े यह प्रभु जीज ऐसा तुं चाहता है वैसा बनने पाए यह प्रभु प्रार्थण करते लिता तेरा साथ लिक्नेदा अबंगे सर पे बना रहे आसे इनके जीवन में श्रतानका राज्य समाप्त होने पाए हर दुश्य सर्थियां के जीवन से मिटने पाए यह सब तेरे राज्य के अधिकारी वरे महान प्रभु यैश्यू के नामें मांगते हैं आमें परमेश्व हरी को आसे दे गड़ ब्लेश धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर बैल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए